में बच्चों स्वागत है। आज हम लोग Class- 8 स्वयं करो 5.1 Page no. 51 का आज है जो पूरा समाधान करेंगे। देखिए सब सर्वप्रथम नीचे नीचे की संख्या में कौन पूर्ण घन संख्या है खोज कर लिखो। देखिए सर्वप्रथम आप लोगों को करना क्या है, इसमें कौन पूर्ण घन है और पूर्ण घन को ढूंढ के लिखना है। देखिए पूर्ण घन ढूंढने से पहले आप लोग क्या कीजिएगा कि पूर्ण घन के बारे में जानकारी प्राप्त कर लीजिए। देखिए पूर्ण घन होता है क्या, मतलब कि जिस संख्या का देख लीजिए, जैसे 125 है, मान लीजिए ये वाला 125 है, हम लोग करेंगे क्या, ये रूट में दे देंगे। देखिए ऐसे दे के ऐसे दे दीजिए। अब 125 का जो है एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम ले लीजिए। देखिए 125 का, यहां से 125 का लॉस लेंगे तो देखिए पांच का परम है, पांच दूने दस, पच्चीस पच्चीस, पांच पांच, ये देखिए एक दो तीन, मतलब कि कहीं ना कहीं यहां पे आ रहा है तीन रूट दे दे तो पांच गुने पांच गुने पांच, मतलब कि 125 तीन का घन है। ये घन, ये पूर्ण घन है। जब ये ऐसा निकल जाए तो वो पूर्ण घन कहलाता है, अगर ऐसा ना निकले तो वो पूर्ण घन नहीं कहलाता। जैसे कि 500 का अब हम लोग खो, खोज कर देखेंगे। देखिए पांच, पांच सौ का, 500 का अगर बात करें तो ये क्या लिख दीजिएगा यहाँ पे, पूर्ण घन है, पूर्ण घन है। अब देखिए 500 को, 500 को भी खोज के देखते हैं, ये तो पूर्ण घन हो गया। अब 500 देखिए, ये 500 लिख दिए यहाँ पे और इसका सेम करेंगे प्रोसेस 500। देखिए 500 का एलसीएम लेते हैं, 500 2, फिर 2 से 2 वन जा 2, 2 2 जा 4, 5। अब देखिए 5 25 5, मतलब दो का पारा में ढाई सौ बार में, दो का पारा में एक सौ पच्चीस बार में, पांच का पारा में पच्चीस बार में, ये ये कहीं ना कहीं देखिए आप लोग का क्या हो रहा है कि दो गुने दो गुने पांच गुने पांच गुने पांच, तो ये तो तीन आ जा रहा है, ये नहीं आ रहा, तो ये घनपूर्ण संख्या नहीं है। तो आप लोग लिख दीजिएगा ये घनपूर्ण संख्या नहीं है, यहां पे लिख दीजिएगा घन पूर्ण संख्या नहीं है, ये घनपूर्ण नहीं है, घनपूर्ण बोलने वाला बो, बोला था तो घनपूर्ण नहीं है। अब उसके बाद देखिए चौसठ, चौसठ को भी सेम वैसे ही काट के देख लेंगे हम लोग। चौसठ देखिए चौसठ दो का पारा में बत्तीस, फिर दो का पारा में सोलह, फिर दो का पारा में आठ, फिर दो का पारा में चार, फिर दो का पारा में दो। देखिए तीन तीन छह, मतलब कि ये कहीं ना कहीं दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने दो, मतलब देखिए दो दो दो, मतलब इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि चार गुने चार गुने चार, तो ये क्या है, घनपूर्ण संख्या है। ये क्या है, घनपूर्ण संख्या है, घनपूर्ण संख्या है। ये लिख दीजिएगा, घनपूर्ण संख्या है, घन पूर्ण संख्या है। उसके बाद देखिए, देखिए यहाँ पे तीन दे दिया, ये तो घनपूर्ण संख्या ऐसे ही दिख रहा था, इसको लिख दीजिएगा घन पूर्ण संख्या है। अब देखिए सात सौ उनतीस, ये सात सौ उनतीस का पहले क्या करेंगे हम लोग, लॉस ले लेंगे उनतीस का। अब देखिए अगर सात सौ उनतीस का बात करें तो ये कितना का पारा में जाता है, तीन का पारा में, तीन दूना छह, तीन चौका बारह, तीन तिया नौ, फिर तीन का पारा में आठ एक, फिर तीन का पारा में सत्ताईस, फिर तीन का पारा में नौ, फिर तीन का पारा में तीन। देखिए कहीं ना कहीं ये अगर बात करें तो तीन, तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन गुने तीन। अब देखिए यहाँ पे जोड़ी बना ले, ये कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, नौ गुने नौ गुने नौ, मतलब ये नौ का क्यूब, तो ये है, तो ये पूर्ण घन संख्या है, तो लिख दीजिएगा पूर्ण घन संख्या है, पूर्ण घन संख्या। अब देखिए लास्ट बचा है, ये देखिए नौ छ आठ, ये पूर्ण घन संख्या है कि नहीं इसको चेक करेंगे हम लोग पहले। नाइन सिक्स एट टू का डबल में देखिए नाइन सिक्स एट टू, देखिए फोर एट फोर, फिर टू का डबल में टू फोर टू, फिर टू का डबल में वन टू वन। अब इसमें कितना पर में जाएगा देखिए ग्यारह, तो ये कहीं ना कहीं पूर्ण संख्या नहीं है, क्योंकि ये देखिए तीन नहीं जोड़ा निकला तो ये पूर्ण संख्या नहीं हुआ। तो लिख दीजिएगा ऐसे करके दो गुने दो गुने दो गुने ग्यारह गुने ग्यारह, तो यहां लिख दीजिएगा पूर्ण घन संख्या नहीं है, बस इतना लिख दीजिएगा तो हो गया। अब देखिए इसमें देखिए इसमें कि ये दिया हुआ है सबका पूर्ण घन करना है, तो एक का तो एक होगा, दो का चार, दो का आठ, तीन का तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, तीन का कितना हो जाएगा सत्ताईस, ये सत्ताईस लिख दीजिएगा यहाँ पे। हाँ, उसके बाद देखिए चार का दिया पांच का पच्चीस, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, यहाँ पे एक सौ पच्चीस लिख दीजिएगा। उसके बाद छह का देखिए, छह का कीजिएगा तो आप लोग दो सौ सोलह होगा, सात का कीजिएगा तो आप लोग का तीन सौ तैतालीस होगा, आठ का कीजिएगा तो पांच सौ बारह होगा, नौ का किया हुआ है, दस का किया हुआ है, ग्यारह का आपका हो जाएगा वन थ्री थ्री वन। अब देखिए थर्टीन का हो जाएगा आपका टू वन नाइन सेवन और फोर्टीन का हो जाएगा टू सेवन फोर फोर। इस प्रकार आप लोग कर लीजिएगा। देखिए अब यहां जो है सबसे महत्वपूर्ण है कि ये आता है, ये जो है सत्रह सौ उनतीस, सत्रह सौ उनतीस को हार्डी रामानुज संख्या कहते हैं। यह बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत ही आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग याद रखिएगा कि एक हजार सात सौ उनतीस संख्या को हार्डी रामानुज संख्या कहते हैं। ये रामानुज संख्या किसे कहते हैं, तो ये लिख दीजिएगा, तो आप लोग का ये एक नंबर का आता है। आशा है कि आप लोग को समझ में आया होगा।